नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Bajaj consumer कंपनी के बारे में। इस कंपनी में आज एक भारी तेजी देखने को मिला है और एक बड़ा वॉल्यूम के साथ में ये स्टॉक में हमें आगे के लिए क्या सोच के चलना चाहिए और ये स्टॉक में क्या टारगेट रहेगा और ये कंपनी को आज एनालिसिस करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप अगर इस चैनल पे नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। आज के दिन में यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल का वीडियो अपलोड किया हुआ है, ये वीडियो जाके जरूर चेकआउट कर सकते हैं। उसके साथ में आपका पोर्टफोलियो में अगर कोई भी स्टॉक है तो उस स्टॉक में अगर आपको कुछ डाउट है तो यहाँ पे जाके जरूर वो वीडियो का एनालिसिस देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि 2200 करोड़ का मार्केट कैप है, तो उसके साथ में ये एफएमसीजी कंपनी है और इसका अभी अगर हम बात करेंगे आज के दिन में यहाँ पे नाइन परसेंटेज का तेजी देखने को मिला है, जो कि थर्टीन पॉइंट सिक्स रुपीज़ का आज जंप देखने को मिला है स्टॉक में। और ये स्टॉक का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे एक महीने में ये स्टॉक में नाइन परसेंटेज का नेगेटिव रिटर्न दिया है और एक साल में ये स्टॉक में थर्टी सेवन परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है और पाँच साल में ये स्टॉक में माइनस फिफ्टी एट परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर हम इस स्टॉक में चेक करेंगे तो यहाँ पे इतना ज़्यादा कुछ खास रिटर्न देखने को नहीं मिला है। दो हज़ार दस को, दो हज़ार दस ग्यारह को अगर जिसने भी इन्वेस्टमेंट किया है तो यहाँ से लेके उस टाइम पे एट्टी वन रुपीज़ के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा था, अभी वन सिक्सटी के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। मतलब दो हज़ार ग्यारह से लेके अभी तक का ओनली डबल ही हुआ है प्राइस, ठीक है। अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे कंपनी में 75% एनालिस्ट ने राय दिया है कि ये स्टॉक को बाइंग करके चल सकते हैं। तो अगर कंपनी का अगर हम सेगमेंट की बात करेंगे, कंपनी का मेनली मेन ब्रांड के बारे में अगर बात करेंगे तो यहाँ पे आप सबको जरूर पता होगा, यहाँ पे बजाज आलमंड हेयर ऑयल है जो कि ये इनका फेमस प्रोडक्ट है। उसके साथ में बजाज अमला हेयर ऑयल है, उसके साथ में बजाज ब्राह्मी अमला ऑयल है, उसके साथ में बजाज कैलाश पर्वत ऑयल है, उसके साथ में बजाज जस्मिन हेयर ऑयल है, Bajaj coco jasmine hair oil है, उसके साथ में बजाज का एक क्रीम भी बजाज नो मार्क्स क्रीम है। तो ये सब इनका मेनली फोकस ब्रांड है। उसके साथ में कंपनी में अभी अगर देखेंगे तो यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे स्टॉक आ चुका है, उसके साथ में डिविडेंड यील्ड भी बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो यहाँ पे एंट्री पॉइंट भी गुड बता रहा है। तो इस सब में कंपनी का अगर फाइनेंशियली ट्रेंड देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला है ट्वेंटी ट्वेंटी वन को नाइन फिफ्टी सिक्स करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू देखने को मिला है, जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू है। उसके साथ में अगर नेट इनकम की बात करेंगे तो यहाँ पे दो सौ तेईस करोड़ का नेट इनकम भी देखने को मिला है। तो कंपनी तो प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी है। तो उसके साथ में अगर प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग में प्रमोटर के पास में 38 परसेंटेज का होल्डिंग है, उसके साथ में म्यूचुअल फंड के पास में 14.6 परसेंटेज का होल्डिंग है और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास में 18 परसेंटेज का होल्डिंग है और रिटेल पब्लिक के पास में 28 परसेंटेज का होल्डिंग है। तो यहाँ पे एक चीज़ अगर हम नोटिस करेंगे, यहाँ पे म्यूचुअल का फंड का जो हिस्सेदारी है यहाँ पे 17.68 परसेंटेज है, जो कि अभी 14.61 परसेंटेज का होल्डिंग है। तो इस हिसाब से प्रमोटर का होल्डिंग जो है यहाँ पे कांस्टेंट रहा है। उसके साथ में एफआई का जो होल्डिंग है, एफआई का होल्डिंग थोड़ा सा यहाँ पे डिक्रीज हुआ है। पहले यहाँ पे 25 परसेंटेज का होल्डिंग था, उसके बाद में 24 परसेंटेज, उसके साथ में 18-19 परसेंट का होल्डिंग रहा है एफआई के पास में। एफआई ने यहाँ पे स्टेक सेल किया है। उसके साथ में अगर हम बात करेंगे कौन सा लेवल पे स्टॉक को टारगेट लेके प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। और आज के दिन में देखिए, आज के दिन में क्या एक जबरदस्त वॉल्यूम के साथ में यहाँ पे स्टॉक ट्रेडिंग देखने को मिला है। अगर वॉल्यूम की बात करेंगे, यहाँ पे कितना बड़ा वॉल्यूम है, देखिए यहाँ पे sixty two lakh eighty nine thousand quantity यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। उसके साथ में डिलीवरी उठाया गया है, नाइनटीन परसेंटेज का डिलीवरी है, जो कि ट्वेल्व लाख क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है। तो इस हिसाब से कंपनी का अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे लास्ट काफ़ी दिन से स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पे 2018 से लेके अभी तक का, वहाँ पे जब कोविड के टाइम पे तक का कितना परसेंटेज गिरावट था, यहाँ पे एक 76 परसेंटेज का गिरावट हो चुका था, 77 परसेंटेज का। लेकिन कोविड के बाद में एक अच्छा सा रिकवरी तो देखने को मिला, लेकिन रिकवरी सस्टेन नहीं हो पाया। ठीक है, अगर हम देखते हैं यहाँ पे रिकवरी तो देखने को मिला था, लेकिन उसके बाद में रिकवरी सस्टेन नहीं हो पाया, लेकिन उस लेवल पे के पास में आ चुका है। लेकिन अगर हम बात करेंगे स्टॉक में रिस्क क्या है, अगर हम रिस्क की बात करेंगे, यहाँ पे स्टॉक अगर नेक्स्ट अगर फॉल होता है मार्केट सिनेरियो की वजह से, कुछ भी रीजन की वजह से मार्केट में फॉल होगा, ये मेन इंपॉर्टेंट सपोर्ट यही बन सकता है, जो कि कोविड के टाइम पे यहाँ पे सपोर्ट लिया है, ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है, जो कि 130 का लेवल यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। लेकिन अगर हम गेन की बात करेंगे स्टॉक में, आगे आने वाले दिनों में क्या गेन देखने को मिल सकता है, इसका टारगेट यहाँ पे ये जो टारगेट लेवल है, ये लेवल तक जरूर जा सकता है ये स्टॉक, भले थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन ये जो लेवल है ना, ये लेवल जरूर अचीव करेगा, जो कि 323 का जो लेवल है, ये लेवल को जरूर स्टॉक यहाँ पे अचीव कर सकता है। आगे आने वाले दिनों में एक साल लग सकता है या तो फिर डेढ़ साल लगता है, लग सकता है, क्योंकि स्टॉक में जब इतना बड़ा गिरावट होता है ना, उसके साथ में रिकवरी में भी थोड़ा सा टाइम लगता है। ठीक है, तो हो सकता है एक साल डेढ़ साल में ये अपना टारगेट अचीव कर सकता है, 323 का टारगेट है। लेकिन ये स्टॉक में मैं अभी किसी भी तरीके से बाइंग रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक का, क्योंकि स्टॉक में इतना बड़ा सा जो फॉल हुआ है ना, थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। तो इसलिए अगर आप नियर टर्म का टारगेट रखते हैं, ये स्टॉक में आपका होल्डिंग है, तो आप होल्डिंग बनाई रखिए, लॉस बुक मत कीजिए। कंपनी आज नहीं तो कल बढ़िया सा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली इतना ज़्यादा कुछ वीक नज़र नहीं आ रहा है, कंपनी तो प्रॉफिटेबल गेन भी कर रहा है। यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, देखिए कंपनी में इतना बड़ा सा कुछ प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे आरओसी, यहाँ पे देखिए 36 का आरओसी है। अभी सारे एफएमसीजी स्टॉक में गिरावट देखने को मिला है, उसके साथ में इसके में इसमें भी गिरावट है, लेकिन उससे पहले जो जो सारे एफएमसीजी स्टॉक था वो तो बढ़िया सा रिटर्न दिया है ना। तो अगर डेट की बात करेंगे कंपनी के ऊपर जीरो डेट कंपनी है, ये सबसे बड़ा प्रो पॉइंट है, कंपनी एक जीरो डेट कंपनी है, ठीक है। तो इस हिसाब से हम स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है थोड़ा सा होल्ड करके चल सकते हैं। अगर अभी आप एंट्री लेना चाहते हैं आपके लिए बहुत बेहतरीन मौका है। देखिए यहाँ पे डिविडेंड यील्ड है सिक्स परसेंटेज का है, जितना एफडी में रिटर्न मिलता है इतना तो डिविडेंड यहाँ पे दे देता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कैपिटल गेन भी मिलेगा हमें। कहाँ तक का टारगेट, यहाँ तक का टारगेट, ठीक है। अगर इसके लिए दो साल भी लग जाए मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है। दो साल के लिए अगर आप होल्डिंग करेंगे तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का गेन है, तो उसके साथ में डिविडेंड भी बारह परसेंट का आपको मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो अगर आपको पसंद आया फ्रेंड्स, ये वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। आज की कहानी में बताना चाहूँगा आपको, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, आप जरूर इस कहानी सुन लीजिए। हुआ क्या है कि एक फ्रेंड है जो कि हमारा वीडियो हमेशा देखते हैं, मतलब अभी कुछ दिन से देख रहे हैं, तो उन्होंने नया सब्सक्राइबर बनाए हैं। तो आप लोग से ऐसा गलती कभी भी नहीं मैं एक्सपेक्ट करता हूं, क्योंकि उन्होंने किया क्या है मैं ये चीज़ क्लियर कर दूं। उन्होंने अपना पोर्टफोलियो में वन करोड़ का पोर्टफोलियो है, वन करोड़ का पोर्टफोलियो में लिया टोटल थ्री स्टॉक्स है। ऐसा कभी भी किसी को भी नहीं करना चाहिए। टोटल वन करोड़ का पोर्टफोलियो है, ठीक है, वन करोड़ का वन सी आर का पोर्टफोलियो है। यहाँ पे वन सी आर का पोर्टफोलियो है, तो वन सी आर का जो पोर्टफोलियो है तो उनके पोर्टफोलियो में ओनली फोर फाइव स्टॉक है, और उसमें एक ही स्टॉक में तो उनका थर्टी लाख का इन्वेस्टमेंट है इन इन वन स्टॉक। एक स्टॉक के अंदर में उनका थर्टी लाख का इन्वेस्टमेंट है। ऐसा गलती कभी भी नहीं करना चाहिए। वेंकीज का वन थाउजेंड स्टॉक लिए हुए हैं, ठीक है, तो ऐसा गलती कभी भी नहीं करना चाहिए। उसके साथ में बालाजी अमाइंस का भी बहुत सारा स्टॉक है, उसके साथ में और एक कंपनी के बारे में बता रहे थे, वो एक स्टॉक में भी काफ़ी सारा होल्डिंग है। तो हमेशा कोई भी स्टॉक को अपना लास्ट परफॉर्मेंस को देख के इमीडिएटली एंट्री लेना सही नहीं है। और दूसरी बात है, जब हम बात करते हैं यहाँ पे बैंकिज के बारे में बात करते हैं, ठीक है, हमेशा मैं आपको क्या बोलता हूँ, हमेशा बोलता हूँ लार्ज कैप को प्रेफरेंस दीजिए। जब वन सी आर का पोर्टफोलियो है, आपको भले थोड़ा सा रिटर्न कम मिले, लेकिन आपको लार्ज कैप लेना चाहिए। मेरे हिसाब से लार्ज कैप बहुत सारा स्टॉक है, ऐसा कोई एक नहीं, बहुत सारा स्टॉक है। मार्केट लीडर देखिए ना, हिंदुस्तानी यूनिलीवर है, उसके साथ में टीसीएस है, एचसीएल है, इन्फो एज है, बहुत सारा कंपनी है, अबॉट इंडिया है, बहुत सारा कंपनी है। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कौन सा कौन सा कंपनी है अभी बहुत बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है, आपको लेना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं उसके बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ। इसलिए मैं अभी एक इसमें एक बोल देता हूँ कि ऐसा जब पोर्टफोलियो बनाते हैं, वन सी आर का जब पोर्टफोलियो बनाते हैं, आपको हमेशा मैं बोला हूँ कम से कम अपना पोर्टफोलियो का फाइव परसेंट या तो फिर थ्री परसेंट एक स्टॉक में रख लीजिए, ट्वेंटी से थर्टी स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, ठीक है। थर्टी स्टॉक अगर लेके चलते हैं तो एक स्टॉक में आपका ज़्यादा से ज़्यादा थ्री परसेंटेज इन्वेस्टमेंट होगा। अगर किसी भी रीजन से एक स्टॉक एक साल तक नहीं चलता है तो फिर भी हमें कोई तकलीफ नहीं है। और दूसरा चीज़ है, कोई भी स्टॉक को आप लेते हैं सही वैल्यूएशन पे एंट्री होना जरूरी है। अगर वैल्यूएशन सही रहेगा तो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा वेल्थ बना के दे सकते हैं, या swingtrade में अपना स्ट्रैटेजी के हिसाब से हम प्रॉफिट बुकिंग करके चल सकते हैं, ठीक है। ये एक ओवरऑल एक चीज़ है जो कि हमेशा पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन रखिए। तो वहाँ पे जब लॉस हो जाता है उसके पास में आप जब मुझे फ़ोन करते हैं मुझे बड़ा दुख होता है, क्योंकि आप मेरा वीडियो भी देखते हैं लेकिन उसके बाद भी इतना बड़ा गलती किए हैं। तो वो फिर उन्होंने फिर बोला कि नहीं आपने तो वीडियो तो मैंने बाद में देखा हूँ, लेकिन मुझे पहले पता चला कि पहले मैंने गलती कर चुका था, उसके बाद में फिर मुझे ये चीज़ पता चला। लेकिन जब गलत हो जाता है ना तो वो बड़ा तकलीफ होता है मुझे, ठीक है। तो इसीलिए आप कुछ गलती मत कीजिए, अगर भले कुछ सीखना हो सीख, सीख समझ के कीजिए Stock Market में, इतना बड़ा लॉस भी नहीं होगा। कंसिस्टेंटली थर्टी परसेंट गेन आप ले सकते हैं Stock Market से, मैं बता रहा हूँ। थर्टी परसेंट कंसिस्टेंटली आप हर ईयर में अगर आप गेन करेंगे ना तो आपका ढाई साल में पोर्टफोलियो डबल होता है। मैंने कुछ लास्ट वीडियो में मैंने बताया ना, तो टेन ईयर्स में आपका पोर्टफोलियो फोर्टीन टाइम्स ग्रो हो सकता है, ठीक है। और एक लाख रुपए आपका वन करोड़ नाइन्टी लाख रुपए बन सकता है। वन लाख रुपए कैपिटल से आपका वन करोड़ नाइन्टी लाख रुपए बन सकता है ट्वेंटी ईयर्स में, थर्टी परसेंट सी का हिसाब से अगर आप चलेंगे तो। लेकिन सही ढंग से कौन सा स्टॉक को कौन सा टाइम पे एंट्री लेना है ये सब चीज़ जानना जरूरी है, रिस्क और रिवार्ड कैलकुलेशन करना जरूरी है। ये सारा चीज़ सीख समझ के कीजिए, आपको Stock Market में शानदार रिटर्न मिलेगा फ्रेंड, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में वीडियो को शेयर भी कीजिए। अगर आप मेरे साथ में जुड़ना चाहते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप मेरे साथ में जुड़ सकते हैं। Thank you very much.